हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब चलिए बढ़ते हैं खबर की तरब 36 गड़ में विलासपुर्थ से विधायक पर मुकदमा दर्ज होने की अजीब कहानी है देखें 36 गड़ की एखबर हैं हम चाहते कि आप देखें विधायक जी घर बैठे पैठे फस गए है क्यों फस गए कैसे फस गए प्रतिमा करोना काल चल रहा है इस वक्त तो करोना काल में दानेपुनी में भी हाथ जल रहा है साथार रहे हैं ये हैं कॉंग्रेस विधायक शैलेश पांडे, कुरोना बंदी के चलते घर में, मदद के इरादे से जरूरत मन्द को राशन बाटने लगे, भीर लग गई, नियम तूट गया, एफाई आर हो गई कॉंग्रेस की सरकार में घर बैटे फसे विधायक जी, बचाओं में भी कुछ कह रहे हैं, सुन लीजिए मैंने उस भीड को वापस अपने घर में जाए, उसकी लिए मैंने कानून की मदद करी, कानून को बताया, मैंने कौन सा कानून का खिलवार किया, कहां से किया मैंने? अगर कोई भूका आदमी है, उसको खाना खिला रहा हूं मैं, तो मैंने अपराद किया है, इन्होंने मुझे अपरादी बना दिया, इनकी इतनी हिम्मत, ये मेरे विशेशा अधिकार का हनन है बाप दिल्ली की, दिल्ली में कोरोना के मरीजों का राम मनोहर लोहिया में इलाज चल रहा है, जी हाँ, इस अस्पताल से लेकिन जो खाबर आ रही है, वो अच्छी नहीं है तो दिखिए जो कोरोना के खिलाफ योद्धा हैं, वही संकट में पढ़ गए हैं, कई मेडिकल स्टाफ को कॉरिंटीन में भीजा गया है कोरोना के खिलाफ जंग में सबसे बड़े अस्पताल में से एक, आरेमल के छे डॉक्टरों को कॉरिंटाइन में भीजा गया चार नर्सों को भी एतिहातन सेल्फ कॉरिंटाइन में भीजा गया राम मनोहर लोहिया अस्पताल की यूनिट दो में किद्नी के एक मरीज को भड़ती किया गया था जाच के बाद मरीज को कुरोना से संक्रुमित पाया गया जिसके बाद मरीज का इलाज करने वाले या उसके संपर्क में आने वाले मेडिकल स्टाफ को ले कर ये फैसला लिया गया वही पीडिक मरीज को अब आइसोलेशन वार्ड में शिफ्ट कर दिया गया है WHO के प्रोटोकॉल के मुताबएक अगर कोई medical staff कोरोना पीडित के संपर्थ में आता है तो जाच होने तक उन्हें सामाजिक तौर पर अलग करना ज़रूरी है न्यूज की फील है लेट एनी टाइम फूद डिलिवरी के टाइम पर मिली अपने फेवरिट एंकर से किसी भी टाइम एबीबी लाइव एप के साथ रहो सब से आगे डाउनलोड नाव मैं शेकर कपूर लेके आ रहा हूँ प्रधान मंत्री सीरीस टू शनिवाराद दस्बडे